हेलो बच्चों, नमस्कार। बिल्कुल आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप संख्याओं का भाग कैसे करना है यह सीखेंगे। संख्या नौ से भाग देना सीख रहे हैं। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है तो आप इस वीडियो को पूरा देखें। नाइन का Divide करना है किसमें? सेवन ज़ीरो एट में। किसी भी संख्या का Divide हम कब कर सकते हैं? जब दी गई संख्या इससे बड़ी हो। यदि एक अंक की संख्या तो एक अंक के साथ तुलना करो। क्या यह नौ से बड़ा है? नहीं है, तो अगला अंक शामिल कर लो। कितना आगे? सत्तर। तो आपने क्या सीखा कि Divide करने की शुरुआत आपके लेफ्ट हैंड साइड से करनी है। कैसे? पहले एक अंक की संख्या है Divide के लिए तो एक अंक के साथ तुलना किया, छोटा है तो अगला अंक शामिल कर लिया। अब हम नौ का टेबल कितनी बार लें कि सत्तर से बड़ा ना है? लगाओ दिमाग। एक नौ ने बे ने अट्ठारह, तीन नम सत्ताईस, चार नम सत्तीस, पाँच नम पैंतालीस, छः नम चौपन, सात नम तिरसठ, आठ नम बहत्तर। आठ बार लिया, इससे बड़ा आ गया, लेकिन हम सात बार लेते हैं तो कितना आ रहा है आपका? Sixty three. फिर हमें इसको घटाना है। सत्तर में से तिरसठ गया, कितना आ गया? सात। ऊपर से हम आठ को यहाँ लेके आते हैं, भाग गया कितना? आठ बार, कितना आ गया? बहत्तर। फिर इसको घटाया, कितना आ गया? छः। आगे कोई अंक नहीं रहता है तो हम क्या करते हैं, पॉइंट लेते हैं, इसके साथ ज़ीरो लिख देते हैं। अब नौ का टेबल हम कितनी बार लेते हैं? छः बार, तो कितना आ जाता है? चौपन। फिर हम इसको घटाया, कितना आ गया? छः। पॉइंट लगा रखा, जीरो आ गया, फिर जाएगा छः बार। तो अब आपका ये रिपीटेड नंबर बन जाएगा, ठीक है, ऐसे चलता रहेगा। तो आंसर कितना आ रहा है? Seventy eight point six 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 dash dash. या इसको क्या लिख सकते हैं? Approximate seventy eight point six seven. कैसे? यदि आपका रिपीटेड नंबर पाँच या पाँच से बड़ा है तो आगे में प्लस वन करके लिखते हैं, जहाँ जो रोकते हैं। Seventy eight point six six seven. देखिए कैलकुलेटर में ये सेवन लिखा हुआ है। ये हायर स्टडी के लिए, नॉर्मल कक्षाओं के लिए यही सही है, ठीक है। ये ट्वेल्थ इलेवंथ उनके लिए। धन्यवाद।